बच्चों, भारतीय संविधान सुबह की सभा का हमारा ये विषय चला हुआ है और इसी विषय में आज ही हमारा तीसरा वीडियो है। पिछले दो वीडियो में हमने समझा, भारतीय संविधान को समझने से पहले ये समझना ज़रूरी था कि संविधान होता क्या है। तो पिछले वीडियो में हमने संविधान क्या होता है इसके बारे में समझा और संविधान की ज़रूरत क्यों होती है, इन विषयों को हमने कवर किया। आज के वीडियो में हम समझेंगे कि भारतीय संविधान किस तरह से बना। The making of Indian Constitution we will discuss in this video. तो ये समझने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि किस परिस्थिति में या किन परिस्थितियों में भारतीय संविधान की नींव रखी गई। तो हम सभी जानते हैं भारत लगभग साढ़े तीन सौ वर्ष तक, साढ़े तीन सौ वर्षों तक, sixteen hundred to sixteen hundred to nineteen fifty, nineteen forty seven तक भारत जो था ब्रिटिशर्स की कॉलोनी था। भारत जो ब्रिटिशर्स थे उनकी, उनका उपनिवेश था। कॉलोनी को हिंदी में बोलते हैं उपनिवेश। तो India was the colony of Britishers up to 1947। जब हमें इंडिपेंडेंस मिली तब तक भारत जो था ब्रिटिशर्स की कॉलोनी था। और उन परिस्थितियों में जब भारत में लगभग पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी, प्रोविंशियल स्टेट्स थे, और उस समय जो मुख्य दल थे, राजनीतिक दल भारत के, इंडियन नेशनल कांग्रेस था जिसको स्काई ब्लू कलर से दर्शाया गया है, और जो ये डार्क ग्रीन सा कलर है ये दिखा रहा है हमें the region of Muslim League. तो दो पार्टियाँ उस वक्त भारत में, राजनीतिक जो दल थे भारत में, वो मुख्य तौर पर दो दल थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडियन मुस्लिम लीग। और ये जो हमें ये जो रीजन दिख रहा है other than this green and sky blue, तो ये रीजन ऑक्यूपाइड है प्रोविंशियल स्टेट्स के द्वारा। तो उस वक्त भारत में लगभग पाँच सौ पैंसठ जो थी प्रोविंशियल स्टेट्स थी। प्रोविंशियल स्टेट्स मतलब राजे रजवाड़े जहाँ राज करते थे, छोटे-छोटे जो राजा राजाओं के अपने एरियाज थे जिनको हम प्रोविंशियल स्टेट्स बोलते हैं। तो ये परिस्थिति थी उस वक्त जब 1946 में इलेक्शन जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है, वो जब बना, उन्होंने जब भारतीय संविधान को बनाने का प्रस्ताव पारित किया, उस वक्त भारत इस तरह का था। जो पाकिस्तान था, ये पाकिस्तान नहीं बना था, ये पूरा भारत ही था। बलूचिस्तान तक का जो एरिया है यहाँ, ये बलूचिस्तान है। तो ये सारा जो है ये भारत था, अनडिवाइडेड इंडिया। तो ये समय है 1946 का। और यहाँ हम देख रहे हैं 1947 में ये कोई परिस्थितियों में कोई ज़्यादा बदलाव यहाँ नहीं हुआ है। यहाँ ये एरिया दिखाई गई, ये बलूचिस्तान है, ये हमारा पंजाब का, ये राजस्थान का एरिया है जो पंजाब तक टच कर रहा है, यहाँ हरियाणा तक टच कर रहा है, ये हैदराबाद है। These are the provincial state, princely states. ये जो पिंक एरिया है, these are the princely states and जो येलो कलर है ये है ब्रिटिशर्स इंडिया। तो इन परिस्थितियों में, अब इस भौगोलिक परिस्थिति में आपने देख लिया, यहाँ जो राजनीतिक जो हमारा नक्शा था, ये मैप था उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का, इसमें हमने देखा कि भारत में एक काफ़ी बड़ा हिस्सा, लगभग 48 परसेंट जो एरिया है इंडिया का, ये प्रिंसली स्टेट्स हैं। तो और जो ये येलो एरिया है लगभग 42 परसेंट ये ब्रिटिशर्स है। तो ये प्रिंसली स्टेट्स जो थे ये इंडिपेंडेंट नहीं थे। ये बोलने को जो थे प्रिंसली स्टेट्स थे, लेकिन इनके ऊपर कंट्रोल जो था वो ब्रिटिशर्स का ही था। जो यहाँ राजा लोग थे, यहाँ के जो राजा थे, इनकी जो मिनिस्ट्रियल फॉर्मेशन थी, जो यहाँ पर मंत्री होते थे, वो ब्रिटिशर्स द्वारा ही अपॉइंट किए जाते थे। तो बोल सकते हैं हम कि ब्रिटिशर्स इनको यूज़ करते थे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। जब उन्हें रिक्वायरमेंट होती थी आर्मी की या किसी दूसरी एड की, तो इन राजाओं से वो बिना किसी देरी के वो हेल्प इनको मिल जाती थी, क्योंकि सारा कुछ इन्हीं के ही कंट्रोल में था। The framing of constitution of India. तो अब हम देखते हैं कि किस तरह से भारतीय संविधान जो है वो फ्रेम किया गया। The constituent assembly of India, भारतीय संविधान सभा। The constituent assembly का मतलब है संविधान सभा। Constituent Assembly of India was elected to write the Constitution of India. इसका चुनाव किया गया। इलेक्टेड का मतलब है कि जो भारतीय संविधान सभा है, इसका चुनाव किया गया संविधान को बनाने के लिए, संविधान को लिखने के लिए।
Following India's independence from Great Britain its member served as the nation's first parliament. तो जब भारत, ये तो जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है ये 1946 में बन गई थी, 1946 में इसका चुनाव जो है 1946 में हो गया था और भारत आज़ाद हुआ 1947 में। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो जो ये कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी, जो भारतीय संविधान सभा थी, ये हमारे देश की पहली संसद थी। It was the India's first parliament. Parliament मतलब संसद। तो भारत की पहली संसद थी, वो क्या थी? जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो मेंबर्स थे उन्होंने उन्होंने ही भारत की पहली संसद का जो काम किया। Next is this body was formed in 1946। ये जो भारतीय संविधान सभा है ये 1946 में इसका निर्माण हो गया था। For the purpose of making independent India constitution. तो इसका बनाने का जो मकसद था, जो पर्पस था, वो क्या था? आज़ाद भारत के संविधान की रचना करना, आज़ाद भारत के संविधान की रचना करना। जब भारत आज़ाद नहीं था उससे पहले भी भारत में संविधान बने हैं। 1935 एक्ट ऑफ इंडिया, इस तरह से जो इससे पहले जो चल रहा था वो 1935 का जो इंडिया एक्ट था वो चल रहा था भारत की आज़ाद भारत के संविधान बनने से पहले। The assembly passed a resolution in 1947। Resolution का मतलब होता है प्रस्ताव। तो संविधान सभा ने एक प्रस्ताव पारित किया उन्नीस सौ सैंतालीस में, जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में, define the objectives of the constitution. तो इसमें जो ऑब्जेक्टिव थे कॉन्स्टिट्यूशन के, ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है कि हमारे लक्ष्य क्या है, इसका बनाने के पीछे का मकसद क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव मतलब उद्देश्य। तो जो ये प्रस्ताव पारित किया गया 1947 में, इसमें संविधान के क्या उद्देश्य होंगे, इनको, इनका एक प्रस्ताव पारित किया गया जिसमें ये बताया गया कि जो संविधान बनाने जा रहे हैं उस संविधान के मुख्य उद्देश्य क्या होंगे। तो पहला उद्देश्य है to set up a union of India comprising British India and princely states. हमने अभी मैप की हेल्प से देखा कि जो उस वक्त का भारत था वो कैसा भारत था, उसमें ब्रिटिश इंडिया था, जो उसका रीजन था पूरे इंडिया का, कुछ हिस्सा जो था up to about forty two percent जो हिस्सा था वो ब्रिटिश इंडिया कहलाता था और फोर्टी एट परसेंट जो हिस्सा था उनको प्रिंसली स्टेट्स ने ऑक्यूपाई किया था। तो पहला जो उद्देश्य था हमारे संविधान का वो क्या था कि इन पूरे जो ब्रिटिश इंडिया और प्रिंसली स्टेट्स हैं इनको मिला करके एक यूनियन ऑफ इंडिया की स्थापना करना है, एक संपूर्ण भारत का निर्माण करना है। दूसरा उद्देश्य था To set up a federal form of government with separate state and central government. तो उस समय जो संविधान सभा थी उन्हें पता था कि भारत एक बहुत बड़ा एरिया है, बहुत बड़ा रीजन है जहाँ पाँच सौ पैंसठ के लगभग रियासतें उस वक्त ही थी जब ये संविधान सभा का निर्माण किया जा रहा था, उन्होंने प्रस्ताव पारित किया था। तो उनका विज़न बिल्कुल क्लियर था कि उन्हें क्या करना है, एक फेडरल गवर्नमेंट के लिए ये संविधान बनाना है। फेडरल का मतलब होता है संघीय सरकार। अब संघीय सरकार का मतलब क्या है कि उनका ये विज़न क्लियर था कि स्टेट्स होंगी भारत में। उन्हें ये पता नहीं था कितनी स्टेट्स होंगी, जैसे हमें पता है कि आज कितनी स्टेट्स हैं, number of states we know now, लेकिन उस वक्त जब संविधान सभा का निर्माण किया जा रहा था तब उनके सामने ये एक चुनौती था कि इतनी सारी रियासतों को उन्होंने कैसे एक भारत में मिलाना है। तो उन्होंने एक जो कल्पना करी, क्या कल्पना करी कि भारत जो होगा एक संघीय सरकार होगी भारत में, और जिसमें क्या होंगे, स्टेट्स तो अलग-अलग होंगे लेकिन एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, एक केंद्र सरकार होगी। ये उस वक्त उन्होंने इसकी कल्पना कर ली थी जब सम, अभी संविधान का निर्माण होना था 1947 में, जब ये रेजोल्यूशन जो प्रस्ताव जो था ऑब्जेक्टिव ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का पारित किया गया, जिसमें उद्देश्य दर्शाए गए कि संविधान के मुख्य उद्देश्य क्या होंगे। तो यहाँ इन्होंने संघीय सरकार की कल्पना करी, संघीय सरकार जिसमें अलग-अलग स्टेट्स हैं और एक केंद्र सरकार है, इसको फेडरल गवर्नमेंट बोलते हैं। तो इंडिया एक फे-, फेडरल गवर्नमेंट है, संघीय सरकार। थर्ड ऑब्जेक्टिव था to set up a democracy in which all power is derived from the people. तो जो सरकार होती है, थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं कि अलग-अलग तरह की सरकारें होती हैं। अ, किस तरह की सरकारें, जैसे अगर मोनार्की हम बोलें, M O N A R C H Y, monarchy. Monarchy का मतलब है कि जहाँ जो सुप्रीम है वो एक राजा होता है, राजतंत्र, जिस राजा का तंत्र है वहाँ पर। ऑटोक्रेसी होती है, ऑटोक्रेसी में क्या होता है कि यहाँ भी पावर जो है वो किसी एक के द्वारा सारी पावर जो है वो मैनेज की जाती है। जो सारी शक्तियाँ होती हैं वो कोई एक के पास होती है, ऑटोक्रेसी जिसको हम बोलते हैं। डिक्टेटरशिप होती है, डिक्टेटरशिप में भी क्या होता है, डिक्टेटरशिप में भी तानाशाही होती है, सारी पावर जो है किसी एक के पास होती है। तो इन सभी जो सरकार के विभिन्न ये रूप है, इनमें से एक रूप है डेमोक्रेसी। तो डेमोक्रेसी को हम बोलते हैं लोकतंत्र।
तो जो तीसरा उद्देश्य था हमारे जो संविधान सभा ने जो प्रस्ताव पारित किया, इसमें संविधान का तीसरा उद्देश्य क्या था कि भारत में डेमोक्रेसी की स्थापना की जाए, लोकतंत्र की स्थापना की जाए, in which all power is derived from the people, जिसमें जो शक्तियाँ हैं, जो पावर है, वो किसके द्वारा संचालित की जाए? पीपल द्वारा, लोगों के द्वारा। तो उन्होंने एक ऐसे भारत की कल्पना करी जहाँ लोकतंत्र हो और सारी शक्तियाँ जो हैं लोगों के द्वारा नियंत्रित की जाएँ, संचालित की जाएँ। इसके दो पार्ट थे तीसरे उद्देश्य के। पहला, where all people are guaranteed justice, equality and freedom. तो जो लोकतंत्र कैसा हो जिसमें हर एक जन के लिए, हर एक लोग के लिए न्याय हो, समानता हो और आज़ादी हो। और दूसरा इसमें क्या है, where minorities, depressed classes and the tribals right are protected. जहाँ माइनॉरिटीज़ का मतलब होता है जो, तो जहाँ जो अल्पसंख्यक हैं, डिप्रेस्ड मतलब जहाँ वंचित जो वर्ग है, या ट्राइबल्स राइट मतलब जो आदिवासी अधिकार हैं, उनको, आदिवासी लोगों के जो अधिकार हैं उनकी रक्षा की जाए। तो जो तीसरा उद्देश्य था इसके दो हिस्से थे। पहला कि जिसमें सभी को न्याय मिले, समानता हो सभी के लिए, सभी के लिए आज़ादी हो। और दूसरा था कि जो अल्पसंख्यक हैं, जो वंचित क्लासेस हैं, डिप्रेस्ड क्लासेस हैं, और जो ट्राइबल राइट, ट्राइबल्स का मतलब है आदिवासी जो लोग हैं उनके अधिकार जो हैं उनको सुरक्षित किया जाए, उनकी रक्षा की जाए। चौथा उद्देश्य, to protect the integrity of India. Integrity का मतलब होता है जो एकता है भारत की, उसको, उसकी रक्षा की जाए। And her sovereign rights. Sovereign का मतलब होता है कि ऐसे अधिकार जिसमें उस ऐसा ऐसा शासन जिसमें पूरा नियंत्रण उसके अपने हाथ में हो, चाहे वो उसकी इंटरनल नीतियाँ हों, आंतरिक उसकी नीतियाँ हों, चाहे वो एक्सटर्नल अफेयर्स हों। इंटरनल और एक्सटर्नल का मतलब होता है, जैसे भारत को अगर हम सॉवरेन बोल रहे हैं तो इसका मतलब है कि भारत की जो सरकार है उसके पास अपने देश के अंदर नियम कानून की व्यवस्था, जो भी नीतियाँ निर्धारण हैं, वो पूरा अधिकार है उसको करने का। और दूसरा कि वो जो उसके पड़ोसी देश हैं, जो फॉरेन रिलेशंस हैं, विदेशों के साथ जो उनके संबंध हैं, उनके ऊपर पूरा नियंत्रण है। उसके लिए हमें कोई निर-, दिशा निर्देश नहीं दे सकता। उसके ऊपर हम, हमें किसी के लिए बाध्य होने की ज़रूरत नहीं है कि कोई हमें क्या बोलेगा कि हम चाइना के साथ ऐसा संबंध बना रहे हैं या पाकिस्तान के लिए ऐसा संबंध बना रहे हैं, तो कोई हमें अ, हमें कोई बाहरी बंदिशें नहीं है। तो इसका, इसको बोलते हैं संप्रभुता। सॉवरेन का मतलब हिंदी में होता है संप्रभुता, जहाँ उसके इंटरनल और एक्सटर्नल अफेयर्स के ऊपर पूरा नियंत्रण है। सी एंड एयर, तो ये जो सॉवरेन राइट्स हैं, चाहे वो लैंड के हों, चाहे उसके जो सी एरिया है उसके हों, चाहे वो एयर के हों, उसके लिए वो संप्रभुता उसकी होगी। तो ये चौथा उद्देश्य था। पांचवा उद्देश्य है, पांचवा उद्देश्य था संविधान सभा का संविधान बनाने से पहले, to help India attain its rightful place in the world and work for peace and welfare of all mankind. तो हमारा संविधान जो है इस तरह से बनना चाहिए, ऐसा उन्होंने उद्देश्य रखा था संविधान सभा ने कि to attain its rightful place, कि अपना जो आधिकारिक स्थान पूरे दुनिया में भारत को भारत की रूप में रिकॉग्नाइज़ किया जाए, क्योंकि अब से पहले क्या था, 1947 से पहले क्या था, भारत को पूरे विश्व में ब्रिटिशर्स कॉलोनी के रूप में जाने जान, जाना जाने लगा था। 1600 के बाद ब्रिटिशर्स ने इंडिया में कंट्रोल स्थापित करना शुरू कर दिया था और 1947 में सिक्सटीन हंड्रेड में तो उन्होंने एंट्री करी थी, लगभग 1700 से उन्होंने कंट्रोल स्थापित करना शुरू कर दिया था विभिन्न रूप में, और 1947 तक ऐसा रहा। तो जो विदेश विदेश में या वर्ल्ड में जो दूसरी कंट्रीज़ हैं, जो दूसरी सरकारें हैं, वो भारत को ब्रिटिशर्स कॉलोनी के रूप में जानती थी। तो जो पांचवा उद्देश्य था वो क्या था कि वर्ल्ड में अपना एक राइटफुल प्लेस स्थापित करना है, कि भारत को भारत देश के रूप में जाना जाए, and work for the peace and welfare of all mankind, और जो हमारा काम हो वो शांति स्थापित करने के लिए हो और पूरी मानवता के कल्याण के लिए हमारा काम हो, इस तरह से हमारा संविधान बने। तो ये उद्देश्य उन्होंने अपने प्रस्ताव में रखे थे। इन उद्देश्यों के साथ जो संविधान सभा जो बनी, किस तरह से काम करना शुरू किया, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो उस टाइम जो थे कार्यकारी जो अध्यक्ष बने, जो प्रेसिडेंट बने कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, ये टेम्परेरी टेम्परेरी थे, परमानेंट नहीं थे ऑफ the constitution assembly. और उसके बाद क्या था, ये दिसंबर 1946 में कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के ये अध्यक्ष बने थे टेम्परेरी, और उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष बने थे। Doctor Bhimrao Ambedkar became the chairman of its drafting committee, जो उसकी प्रारूप कमेटी थी। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, इस बात को ध्यान रखना है आपने कि जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली संविधान सभा के अध्यक्ष बने वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने परमानेंट अध्यक्ष, और जो टेम्परेरी बने थे शुरुआती तौर पर वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, ये अध्यक्ष थे प्रारूप कमेटी के, जो संविधान का प्रारूप इन्होंने बनाया था कि किस तरह का संविधान होगा, जो ड्राफ्टिंग की थी उसके जो अध्यक्ष थे, उस कमेटी के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar. The Constituent Assembly consisted of 385 members. हमने डिस्कस किया कि जो ये संविधान सभा थी ये एक इलेक्टेड बॉडी थी, इसका चुनाव हुआ था। यहाँ जो मेंबर्स यहाँ तक पहुँचे थे वो चुने हुए मेंबर थे। तो कितने मेंबर थे इस संविधान सभा में? तीन सौ पचासी सदस्य थे इसके, जिसमें से दो सौ बानवे, two ninety two were elected by the elected members of the provincial legislative assembly. जो प्रांतीय संविधान सभाएँ थी उनके जो चुने हुए मेंबर थे उन्होंने इनका चुनाव किया था, दो सौ बानवे जो सदस्य थे। और जो तिरानवे सदस्य थे they were nominated by the princely states, उनको जो प्रांतीय जो राज्य थे उन्होंने इनका आ, इनको आगे भेजा था संविधान सभा के लिए।